जिंदगी जैसे पहेली, जैसे कि कोई सहेली, जिंदगी जैसे कहानी, थोड़ी नई थोड़ी पुरानी, कभी चाबुक कभी चॉकलेट, कभी रौनक कभी धक्कम पेल। ये भी हो सकता है, वो भी हो सकता है, बट ऑलवेज रिमेंबर, लाइफ में कुछ भी हो सकता है।
दोस्तों, अगर चोट के कारण फुटबॉल ना खेलने वाला Mahendra Singh Dhoni Indian cricket team का कप्तान बन सकता है तो कुछ भी हो सकता है। अगर I I T pass out Chetan Bhagat Bharat का एक प्रसिद्ध नॉवेलिस्ट बन सकता है तो कुछ भी हो सकता है। और अगर एक कोलकाता का साधारण केमिस्ट अभय चरण एक आध्यात्मिक गुरु स्वामी प्रभुपाद बन सकते हैं तो कुछ भी हो सकता है। जीवन एक ऐसी यात्रा है जहां हर मोड़ पर एक अभिनव है और उस अभिनव का अनुभव ही दुनिया को रंगीन बनाता है। तो बिना झिझक बढ़ते हैं, क्योंकि लाइफ में कुछ भी हो सकता है। कहते हैं कि अगर किसी का स्वभाव यानी नेचर समझना हो तो उसका चेहरा गौर से देखना चाहिए। बिना कुछ बोले आपको समझ आ जाएगा कि उस इंसान से कैसे पेश आए। पर आजकल हमें एक दूसरे का चेहरा देखने का टाइम ही नहीं है, तो स्वभाव समझना तो दूर की बात है। हालात इतने खराब हैं कि जब आप किसी से हाथ मिलाते हैं तो उस व्यक्ति के नाम से आप अपने नाम पर ध्यान देते हैं। शायद इसीलिए आजकल के रिश्ते बहुत ऊपरी यानी सुपरफिशियल हो गए हैं। मेरा मानना है कि अगर आप अपने रिश्तों को मजबूत करना चाहते हैं तो एक दूसरे का स्वभाव समझना बहुत जरूरी है। इसी सीख के साथ welcome to the Anupam Kher show, कुछ भी हो सकता है। मेरी मां कहती है कि इंसान का स्वभाव उसके काम में झलकता है, तो कभी चिड़चिड़ा या गुस्सैल स्वभाव मत रखना, क्योंकि उससे तुम्हारा ही नुकसान होगा। जितना तुम खुश मिजाज रहोगे उतनी अच्छाई तुम्हारे काम में उभरेगी। अगर आप इतिहास के पन्ने पलट कर देखेंगे तो हर इंसान जिसका स्वभाव नीच था उसने सिर्फ बर्बादी ही मचाई है, चाहे वो चंगेज खान हो या हिटलर। एक व्यक्ति की अस्मिता उसके स्वभाव से बनती है और ये चॉइस हमारी है।
आज जो मेरे मित्र यहां आए हैं उनका स्वभाव किसी संत से कम नहीं। ये एक ऐसे अद्भुत व्यक्ति हैं जिसका मन आईने की तरह साफ है और मस्तक पानी की तरह स्थिर। मैंने अपने तीस साल के करियर में इन्हें कभी निराश नहीं देखा, इन्हें गुस्से में भी बहुत कम देखा है और इसीलिए इनके काम में अच्छाई झलकती है। दोस्तों, मैं बेहद खुशी महसूस करता हूं और स्वागत करता हूं मनोरंजक फिल्मों के बेताज बादशाह david dhawan का।
वैसे मैं मैं उतना ही संत हूँ जितना खेर साहब है।
<laughs> ये मेरे को गलत डेविड, एक तो I can't handle this कि आप इतने, हाँ करेक्ट करेक्ट, अब david dhawan अपनी फॉर्म में आया, इसको ठीक तरह से रख देते हैं। चलिए बैठिए, तशरीफ रखिए।
डायरेक्टर ऐसे ही होना चाहिए ना।
ये मैं ले लूं आपकी जैकेट?
ले लूं मतलब?
मतलब मैं रख लूं, आप मुझे ज्यादा अच्छी लगी है।
अरे यार तेरे लिए जान हाजिर है, ये तो जैकेट है। अभी बैठ जाऊं?
thank you so much. बैठ जाइए, बैठ जाइए।
अभी अभी क्या आज डायरेक्शन तेरी होगी।
डेविड, आपको देखकर मन प्रफुल्लित हो उठता है, खुश हो उठता है।
कितना काम किया यार साथ में हम लोग ने यार।
कितना साथ में काम किया है।
You remember जब मैं सारांश एडिट करता था, इनकी पहली फिल्म थी, तो ये रोज आ जाता था एडिटिंग में यार। मैंने बोला इसको बाहर निकालो यार, ये क्या बार बार आ रहा है, आज कुछ भी हो सकता है, देखो इसके शो में बैठा हूँ मैं
<laughs> नाइनटीन मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं दोस्तों, नाइनटीन एटी फोर में सारांश की एडिटिंग चल रही थी। हमने फर्स्ट जनवरी से शूटिंग शुरू की थी और david dhawan उसके एडिटर थे। और ये जब एडिट करते थे, क्योंकि मेरी पहली फिल्म थी, मैं हर रोज वहां पहुंच जाता था और ये हर रोज मुझे धक्के देकर बाहर निकाल देते थे। तो तीस साल की जर्नी में डेविड का ग्राफ और मेरा ग्राफ आ, हमें एक दूसरे के करीब लाया, लेकिन ना डेविड चेंज हुआ है और मैं उम्मीद करता हूं ना मैं चेंज हुआ हूं।
ना। आप चेंज हो, करेक्ट बात है,
छोटे शहर के लोग, मिडिल क्लास के लोग यहां से रहते हैं।
यहाँ से रहते हैं।
डेविड, मैं आपका नाम, एक्चुअल नाम क्या है?
मेरा नाम एक्चुअल नाम राजेंद्र है।
राजेंद्र धवन। अरे <laughs> राजे डायरेक्टेड बाय राजेंद्र धवन, मजा नहीं आता। Directed by David Dhawan.
एक जू फैमिली थी, हाँ, वो मेरे को डेविड डेविड बुलाने लग गए, तो बस वो पेट नेम ऐसे लग गया।
आपके पड़ोस में कोई रहते थे ऐसी? हाँ,
I was very small that time, तो एवरीबॉडी मतलब वो डेविड डेविड, जैसे पप्पू ये वैसे
thank God Pappu Dhawan नहीं तुम्हारा नाम था, David Dhawan.
David better है। हाँ,
David is a good name. कहाँ से शुरुआत की थी? Your parents?
Actually वो बैंक में थे my father, हाँ, तो ट्रांसफ़र होती रहती थी।
हम्म, आपके पापा? हाँ,
Then I studied actually Kanpur में बहुत रहा मैं, बारहवीं तक रहा।
अच्छा,
उसके बाद जिसको बोलते हैं लक्ष्य की बात होती है ना, कोई लक्ष्य ही नहीं था।
हाँ
<laughs> मतलब अभी करे क्या, अभी मैं कहाँ जाऊँ पढ़ने यार।
हाँ, पढ़ाई में कैसे थे?
पढ़ाई में बहुत अच्छा था पर पढ़ता नहीं था।
हाँ, अच्छा, हाँ।
दो तरीके होते हैं। <laughs> तो मतलब उस पीरियड में क्या हो गया, मेरा ब्रदर भी एक्टर बन गया अनिल धवन, तो वो थोड़ा सा बहक गया मैं, you know वो लाइफ से भी एक आध बार बॉम्बे गया तो मुझे बड़ा अच्छा लगने लगा यार, सब एक्टरों को मिलना, इसको मिलना, मैं भी जाता था।
अनिल धवन। हम्म, अच्छा, हाँ। हाँ।
तो समझ नहीं आ रहा था क्या करूँ। जो बोले लक्ष्य की बात क्या है, तो कोई मकसद नहीं, मैं करूँ क्या अभी करूँ क्या।
हाँ, मकसद था ही नहीं। हम्म,
तो मैंने कहा इंस्टीट्यूट का एग्ज़ाम देता हूँ, फिल्म इंस्टीट्यूट,
पर इंस्टीट्यूट, फिल्म इंस्टीट्यूट का एग्जाम देता हूँ एक्टर बनने के लिए।
हाँ एक्टर बनने के लिए। और मैं वहाँ पहुँचा जब, तो वहाँ मैं देख रहा हूँ कि इतने अच्छे अच्छे एक्टर थे, वो राकेश बेदी था, सतीश शाह था, ये सब मेरे साथ के जो उधर सब देख रहे, the way they were behaving, ragging हो रही थी, सब कुछ चल रहा था।
अच्छा, हाँ हाँ,
मैंने कहा यार ये तो बस की बात नहीं है बाबू, मतलब शीशे में अपनी शक्ल देख के आदमी एक्टिंग नहीं बन, एक्टर नहीं बन सकता, वो अलग गेम है।
मैं एक्टिंग नहीं कर सकता।
<laughs> मैंने कहा भैया I went to Roshan Taneja, तो उसने बोला you have a second choice, तो दूसरा कुछ कर ले।
हाँ, अच्छा, हम्म,
I filled editing.
अच्छा,
मैंने कहा चल एडिटिंग कर लेते हैं। बोले एडिटिंग क्यों कर लेते? बोले डायरेक्टर बनूंगा तो ये भी काम आएगा, कुछ भी कुछ। I just on the spot वहीं साइन किया, वहीं एडिटिंग के बारे।
ये ये डिसीजन आपने on the spot लिया,
तो उन्होंने पूछा तुम क्या बनाना चाहते हो? मैंने कहा मेरे को तो कमर्शियल फिल्में बनानी है।
बट कुछ करना नहीं चाहते थे, एक्टर बनना चाहते थे।
मैं मैं ब्रदर चला गया था उधर, तो मैंने कहा ये अच्छी लाइन है, चलो देखते हैं इधर, you know वो एक चकाचौंध होता है ना जो आदमी छोटे शहर से ग्लैमर में, वही हुआ मेरे को।
हाँ। हाँ, ग्लैमर, हाँ,
पर जब उधर आया मैं पढ़ने के लिए, मैंने लैंडेड there, मुझे याद है एक दिन वहाँ every every day at five o'clock एक पिक्चर दिखाई जाती है फॉरेन लैंग्वेज की, all the best films in the institute you can see.
शाम को, हाँ, hmm,
तो वहाँ पे एक दिन मैं अंदर घुसा, पिक्चर शुरू हो गई थी, मैं अंदर आके देखता रहा देखता रहा, पिक्चर उठा ही नहीं। वो एक बंगाली फिल्म थी, उसमें सब टाइटल भी नहीं था। मैंने कहा यार ये भी सिनेमा होता है यार, मतलब this is, ये क्रिएट किया, ये डायरेक्टर है, कौन है, क्या है।
अच्छा, हाँ, right, oh wow, Ritwik Ghatak, fantastic,
Megha Dhaka तारा पिक्चर थी, and the maker was Ritwik Ghatak. That changed my life. वो फिल्म मेकर ही कुछ अजीब था, उतना मुझे असर पड़ा कि सुबह सात बजे मैं क्लास पे पहुंच गया और मैंने बोला नहीं मुझे कुछ करना है। और मैं सीरियसली I started, मतलब एडिटिंग की मैंने, गोल्ड मेडलिस्ट भी था मैं।
pass out as editor, gold medalist.
या या
अगर जिंदगी से भटका हुआ इंसान एडिटिंग में गोल्ड मेडलिस्ट हासिल कर सकता है तो कुछ भी हो सकता है।
कुछ भी हो सकता है। बट एक चीज़ बताऊंगा, जो असली जर्नी है ना वो शुरू होती है मुंबई में <laughs> जो आपकी भी हुई है।
मुंबई में, करेक्ट,
मुंबई आया तो रहने की पहली प्रॉब्लम, सबसे बड़ी प्रॉब्लम।
रहने की प्रॉब्लम थी।
हाँ, अब पेइंग गेस्ट में दोस्त थे मेरे इंस्टीट्यूट के सब, तो I joined them.
हाँ हाँ, तो एक कमरे में कितने लोग रहते थे?
हम लोग थे कुछ पांच जने थे बस।
एक कमरे में।
सुबह एक कप चाय मिलती थी और निकल जाते थे स्ट्रगल करने।
हाँ, तो मुझे अपना दिन का दिनचर्या बताओ, क्या करते थे, क्योंकि मैं अपनी मेरी जिंदगी भी जुड़ी हुई है। मैं आपसे हाँ, मैं तो मेरा तो एड्रेस ही आप दर्शकों को बताना चाहता हूँ कि जब मैं पहली बार बॉम्बे आया तो मैं एक छोटे से, मेरी धोबन मेरी मकान मालकिन थी, मगर मेरा एड्रेस बड़ा कमाल का था।
देखो मैं, हाँ हम लोग तो <laughs> करेक्ट मैं सब
मेरा एड्रेस था Anupam Kher two by fifteen Kherwadi Kher Nagar Kher road Bandra East.
<laughs>
And you used to travel by buses,
sir four limited sir,
four limited. <laughs> फिर और पैसा जो खाने पीने का?
but it was great. But those times you can sir, मैंने टेलीविजन ज्वाइन कर लिया एज एन एडिटर, तो मुझे कुछ सात सौ रुपये मिलते थे, तो उसमें काम हो जाता था।
अच्छा, हम्म,
उस सात सौ रुपये में खाना भी खाते थे, रहते भी थे, और मुझे याद है मैंने चार पेंटें भी बनवाई थी,
चार पेंटें बनवाई थी।
कपड़े भी, मतलब जो है ना मैंने उन दिनों में। बट सावन जी की पिक्चर, जब मैं इंस्टीट्यूट में एडिटिंग कर रहा था ना, तो एक दिन अचानक एक गाड़ी आई बड़ी, और एक शख्स उतरे और वो अंदर ढूंढते हुए मुझे आ गया, और मैं टेबल पे कटिंग कर रहा था, वो मुझे देखता है, डेविड कमाल है यार, तू तो एडिटर बन गया है ना।
फर्स्ट ब्रेक मिला फिर आपको सावन जी,
सावन कुमार थे।
सावन कुमार टाक जी, हाँ,
हाँ हाँ। He said चल पास होके आजा, मेरी पहली पिक्चर तू करेगा।
ओ fantastic, hmm,
So I got my first film with him, Sajan Bina Suhagan, जो सिल्वर जुबली पिक्चर थी।
सिल्वर जुबली थी।
Then गाड़ी चलने लग गई पीपल्स।
फिर आपने स्कूटर ले लिया था एक, हैं, मुझे याद है।
हाँ मतलब मैं स्कूटर में घूमता था, सांता क्रूज से रेमनॉड वर्ली में स्कूटर में जाता था।
How wonderful, how amazing.
मतलब पहली गाड़ी जो ली थी ना वो कमाल है।
कैसे?
मेरा एक दोस्त था अवतार गिल, जो एक्टर है ना, तो मैंने बोला यार, कहता यार गल सुन, टैक्सी कैंसिल ले लेते, सस्ती पड़ती है बहुत।
हाँ मैं जानता हूँ, बिल्कुल बिल्कुल। What is what is taxi cancel?
Taxi है वो, हाँ वो उसके बाद आप जब उसको, हाँ तो उसको फिर वो जो ऊपर जो पीला होता है ना उसको काला मार देते हैं ना, तो पूरी काली हो जाती है।
हाँ, अब वो अपनी जिंदगी जी चुकी है तो तो <laughs>
सो that is how.
वो कितने रुपए में ली थी आपको याद?
आठ हजार रुपये।
आठ हजार में।
हाँ, वो गाड़ी ठीक ठाक कराई, बहुत चलाई।
आपको कब महसूस हुआ? नहीं, then you directed
Then I directed that. See all the lot of credit goes to मेरी बीवी को।
आपकी बीवी को।
हाँ, she had pushed me. I became a, मतलब as an editor I was very big at one time. आज क्रेडिबिलिटी ज़्यादा हो गई हमारे टाइम से। हमारे टाइम में more of a thankless job,
It was it was just a technician who is also thankless job था।
thankless job बिल्कुल। हाँ, वो रूम के अंदर जब मैं काम कर रहा था, ये आदमी जो बगल में बैठा था ये एक्सपोज्ड होता है मेरे सामने, वो है डायरेक्टर।
हाँ, करेक्ट, दो डायरेक्टर, हाँ।
उसकी औकात हमको मालूम हो जाती है काम करते इसको कितना आता है। <laughs> बट जब वो बाहर निकलता है वो डायरेक्टर है, लोग अरे सर क्या पिक्चर बनाई है, बट मैं देख के बोलता है अरे इसको कितना आता है मुझे।
<laughs>
बहुत सी फिल्में की मैंने।
हम्म हम्म
सारांश में मुझे एक प्रॉब्लम हो रही थी, आपको आज बताता हूँ मैं।
हम्म बताइए।
वो पिक्चर थोड़ी स्लो लग रही थी मुझे।
अच्छा,
क्या होता है, कुछ पिक्चर क्या होती है, एक स्लो होती है इनहेरेंट, एक होती है एक्टर स्लो कर देता है, वो चल के आ रहा है, बात कर रहा है, बैठ रहा है।
हाँ, अच्छा, तो किस
नहीं नहीं, आपने नहीं किया ये तो, आप तो पावरफुल एक्टर थे उसमें, मतलब यूथ की फीलिंग थी सारांश में, क्योंकि गुस्सेला कैरेक्टर था ना।
मैंने क्या? अच्छा, हाँ हाँ, तो किसने स्लो की थी?
मुझे मतलब इन जनरल मैं बतला रहा हूँ, उसको पेश करना मुश्किल होता है।
हाँ, और आप लाली की बात कर रहे थे, अपनी वाइफ का।
हाँ, सो एज ए director मतलब Lali Karuna, तो मुझे जितना पुश किया,
Lali is her pet name, what's her? Karuna. But Sanjay Dutt uh, gave you told you to do your first film Taakatwar.
my first break, या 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 संजू तो मतलब I was very close to one actor, that is Sanjay Dutt.
Hmm
जब मैं एडिट भी करता था वो रोज आ जाता था, मेरे एडिटिंग में आ जाता था, घर आ जाता था, मतलब बच्चों के साथ भी।
hmm
तो उसने बोला डेविड तू क्या करेगा यार? मैंने कहा यार मेरे को डायरेक्टर तो बनना है।
hmm
कहता बनना तो मैं बना देता हूँ तेरे को, you direct me.
But आप डायरेक्टर बनना चाहते थे इसलिए क्योंकि जिंदगी बेटर करना चाहते थे, या आप क्रिएटिविटी?
बेटर करना, because editing में मुझे इतना मजा आता था।
हम्म
I said ये तो ये काम तो डायरेक्ट करना बहुत ईजी है, if I know this job, that help me to become a director actually.
hmm
वो कॉन्फिडेंस जो मुझे सिनेमा का आया है वो एडिटिंग से।
हम्म हम्म हम्म
आज भी मतलब एडिटिंग का मतलब है कुछ भी हो सकता है, कहीं से भी काट सकते हैं आप, कुछ भी कर, there no rules.
क्या बात है डेविड, आज बड़ी इंटेलिजेंट बातें कर रहे हो।
अरे यार पिछले मगर मैं वही बनाऊंगा जो बनाता हूँ।
नहीं नहीं, अब यार हैप्पी वही बनाना, वैसे वो डरावनी मत बनाना।
सर खेर साहब की एक बात बोलना चाहता हूँ, मुझे याद है शोला और Shabnam, outstanding, full credit I must to give him for that film, he was superb. इसका इंटरप्रिटेशन फिल्म में रोल का जो होता है ये खुद लेके आता है, और स्पॉन्टेनिटी है, कोई ऐसे नहीं कि घर में होमवर्क कर रहे हैं, वर्कशॉप कर रहे हैं, कुछ नहीं। ये एक्टर को मालूम नहीं क्या करने वाला है, क्या डायलॉग बोलने वाला है, and he does it. He is outstanding. My first hit, पहली hit, my credit goes to Anupam Kher.
Thank you David. David की पर्सनल जिंदगी से हमें रूबरू कराने एक गेस्ट आ रहे हैं, क्या कुछ नई बातें पता चलेंगी? चलिए पता करते हैं। नई जनरेशन के heart throb, please welcome Varun Dhawan.
I have to एक एक चीज मुझे बोलना है जो मेरे अंदर से निकलेगी। Thank you for calling me on Anupam Kher show show show.
अरे वाह,
You've taken out your jacket?
या यार यार
इन्होंने आके जैकेट भी निकाल दिया।
जैकेट निकाल दी सर, ये यंग डायरेक्टर ऐसे ही करते हैं।
हाँ हाँ ये
Thank God सिर्फ जैकेट उतारी है।
हाँ
और उन ऐसा क्यों होता है कि आप शो पर आए और मुझे लगता है कि मैंने आपको इतना सा देखा था, पर देखा था। हा, कितना कितना मासूम लग रहा है।
सर मैं हूँ, जितना आप हो उतना मैं हूँ।
फिर तो बिल्कुल मासूम नहीं हो।
मुझे एक चीज़ बताना होगा क्योंकि uh, मैं मैंने अनुपम अंकल को मतलब बचपन से देखा है, तो मैं बुलाता तो अंकल हूँ, पर जब से हम लोग ने एक बार हम लोग ने अभी भी हाल ही में एक फिल्म की साथ में, और तब से मेरे दिल में मैं तेरा हीरो, तो उसमें मेरे दोस्त की तरह रहे मेरे साथ।
मैं तेरा हीरो।
तो जब पहला दिन ये सेट पे आए, पहले दिन ये सेट पे आए, तभी इन्होंने मुझे साइड पे ले गए और मुझे बोला कि सी हम दोनों एक्टर है, ये डायरेक्टर डायरेक्टर के चक्कर में पड़ना मत तू, तेरे को जो चाहिए मेरे से तू मेरे से पूछ ले, हम लोग मांडवली कर लेंगे, हम लोग अपना सेटिंग कर देते। तो तो I I want to take this opportunity actually आपको thank you बोलने के लिए, क्योंकि आपने मेरे लिए मेरे में वो कॉन्फिडेंस डाला uh, कि मैं आपके सामने और दूसरे एक्टरों के सामने ये बड़े बड़े डायलॉग मैं बोल सकूँ। So thank you, thank you, thank you sir.
बहुत अच्छा काम किया आपने मैं तेरा हीरो में। और जब मेरे दोस्तों के बच्चे अच्छा काम करते हैं तो दोस्तों के दोस्तों का तो सीना फूलता ही है, मेरा भी गर्व से बहुत सीना फूलता है। और आप मेरे स्कूल में भी आ, कुछ दिन के लिए आपने पढ़ाई की थी।
हाँ जी, मैंने आ, मैं इनके अकेडमी में भी गया था, आ, इन्होंने मेरा ऑडिशन भी लिया था, इनके साथ मैंने एक प्ले भी किया था, फीडबैक भी दिया था। एंड I think that एक बार जो इंसान आपका टीचर बन जाता है, जैसे ये मेरे लिए मेरे टीचर है, ये मेरे लिए मेरे टीचर है, तो वो उम्र भर आपके टीचर रहते हैं। और और मेरा रिलेशनशिप इनके साथ ऐसा है कि मैं फॉर्मल नहीं रह सकता इनके साथ, मतलब वो बैरियर जो होता है ना, आपको लगता है कि उम्र का वो है, I genuinely मेरे अंदर वो फील नहीं होता। I mean that respect आप फील होने नहीं देते हो।
मैं फील नहीं होने देता, मैं फील नहीं होने देता। डेविड से बहुत इंटरेस्टिंग बातें हो रही थी अपने इनके स्ट्रगल के जमाने की, आ, इनके लम्ब्रेटा के स्कूटर के जमाने की,
हाँ जी,
तब ये पैदा नहीं हुए थे तभी।
हैं, तब ये पैदा नहीं हुए थे। आपको अपने स्ट्रगल की ये बातें बताते हैं?
हाँ काफ़ी बार बताते हैं कि मैं इधर रहा था, मेरा घर जो था इतने का था। जब भी मैं हम लोग कपड़ों की बा, बातें होती है या बालों की बातें होती है या कुछ भी स्टाइल रिलेटेड, तो ये हमेशा मतलब he is very active, खड़े हो जाते हैं ऐसे और दिखाने लगते हैं कि <laughs> विजय मैं जब था उधर तो हम लोग बाल ऐसे ऐसे बनाते थे उधर और कपड़े पहन लेते थे, ऐसे कुछ भी पहन लिया और ऐसे चल जाते, हाँ what are you doing, what are you doing, हाँ हाँ ऐसे ऐसे करते रहते हैं।
हम्म हम्म
तो आ, ये होता रहता है घर पे। लोग मुझे हमेशा कहते हैं कि तू इतना हाइपर क्यों है, ऐसे you not met my father.
Of course, he is he is very energetic.
He is
या
But आप इनकी कहानियों को सिर्फ कहानियां समझ के सुन सोचते हैं या उसके पीछे छुपी एक स्ट्रगल भी आपको महसूस होती है?
नहीं, डेफिनेटली मैं बहुत हंड्रेड परसेंट डेफिनेटली बहुत प्रभावित हुआ हूँ उनके ये स्टोरी सुन के, रोज़ इंस्पायर होता हूँ।
Because आपको सब कुछ प्लेटर पे मिला है।
और uh, कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि इनकी जो ये स्ट्रगल थी ये इसलिए थी ताकि जो मैं हूँ, रोहित है, हम लोग आगे जाके कुछ और भी बड़ा ड्रीम कर सके, कुछ और भी बड़ा देख सके, जो इनका शायद ड्रीम था।
हम्म हम्म हम्म
He is a man from a small town.
हम्म
जब भी हम लोग किधर भी न्यूयॉर्क जाते हैं या लंदन जाते हैं, पर जब भी बड़े इमारत देखते हैं तो अभी भी थोड़ा चकाचौंध हो जाता है। And I have seen that in his eyes.
मेरा मेरे साथ भी ऐसा होता है। मैं दुनिया के हर इलाके में गया हूं बड़ी, मगर अभी भी मैं बड़ी बिल्डिंग देखता हूं, एलिवेटर देखता हूं, एस्केलेटर देखता हूं, तो मुझे लगता है क्या बात है। आपको ऐसा नहीं होता, आप तो ए सी में पैदा हुए हैं।
नहीं, एग्जैक्टली, एसी एसी था हॉस्पिटल में, एसी था। Definitely that difference is there, but
नहीं नहीं, मेरा सवाल पूछने का ये था वरुण, जब बाप, और हर बाप को एक आदत होती है बोलने की, बेटा मेरे जमाने में मैंने कहां से शुरुआत की है, मैंने किया, वो सच बोल रहा होता है।
सच बोल रहे
बट कभी कभी बेटों को ऐसा लगता है कि यार ये अभी छोड़ना पड़े यार, अब हम हमारी लाइफ हमने अपना, अब हम क्या करें, हम हमारा बाप david dhawan है, तुम्हारा बाप david dhawan नहीं था।
नहीं नहीं, बट वो जेन्युइनली उन प्रिंसिपल से जीते हैं।
हम्म
अगर वो प्रिंसिपल से नहीं जीते और बदल जाते सक्सेस मिलने के बाद या पैसा मिलने के बाद, तो फिर फिर शायद मैं बिलीव नहीं करता, मेरे को लगता है ऐसे ही बोल रहे हैं।
हम्म हम्म करेक्ट करेक्ट।
बट डेफिनेटली जो वो कहते हैं वो वैसे ही अब, अब आज तक वैसे ही जीते हैं। जैसे मुझे अभी भी याद है, he is a man of principle, man of punctuality.
Hmm
Before वो एक डायरेक्टर बने तभी भी बहुत ओवर पंक्चुअल है, मतलब आप उन्हें आठ बजे बुलाओगे वो साढ़े सात बजे पहुंचेंगे।
हम्म
तो वो अभी भी ऐसे है, इतना सक्सेस मिलने के बाद after doing forty five films वो अभी भी पहले उठते हैं घर में, वो पहले सदस्य है जो पहले उठते हैं।
हम्म
He will be awake before Rohit and me and he will be sitting.
hmm मुझे आपसे हिंदी में बात करके इतना अच्छा लग रहा है।
क्यों सर?
आपने बोला पहले सदस्य हैं, मेरा दिल बाग बाग हो गया। क्या बात है। पहली बार when did you discover कि आप में एक्टिंग का बग है?
uh, नहीं, बचपन से I think it was Suchi Didi's wedding.
बचपन से ही?
I think मेरी जो बहन है, कज़न सिस्टर है
ऐसा है,
हाँ।
uh, सुची दीदी, उनकी वेडिंग हो रही थी uh, दिल्ली में, और दिल्ली के सारे मतलब पंजाबी पंजाबी रिलेटिव्स थे उधर, सब थे उधर, और uh, गाना बजा और uh, मुझे I think इनके ही पिक्चर का गाना था, uh, कौन सा गाना था, I think मैं तो रास्ते से जा रहा था समथिंग ऐसा
हाँ। हाँ। कौन सा गाना?
मैं भी
था।
हाँ।
I think it was one Govinda number one. तो मैंने ये मतलब पता नहीं क्या हुआ था, मैंने खाली कोल्ड ड्रिंक पी थी उस वक्त, पता नहीं मैं बहुत छोटा था, पर मैं भाग गया अंदर और मैं नाचने लगा उधर, सबके सामने मैं नाचने लगा।
अच्छा। अच्छा,
और आ, मतलब I didn't care कि मुझे कोई देख रहा है या क्या कर रहा है, पर मुझे इतनी खुशी हुई अंदर से कि मुझे मैं नाच रहा हूँ और आ, लोगों को एंटरटेन कर रहा हूँ। तो I I think five
How old were you?
आठ एक साल का, eight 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 seven
पाँच छः साल,
अच्छा,
seven
eight eight six seven है।
so that was your first, वहां लगा कि आपको।
मुझे उस वक्त एक स्पार्क लगा कि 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 शायद ये, अरे अच्छा लग रहा है मुझे ये करके, लोगों के चेहरे पे एक मुस्कान आ रही है मुझे देखकर।
अच्छा। अच्छा, हाँ, अच्छा। Which is your father's favourite film?
स्वर्ग, स्वर्ग, मुझे स्वर्ग आज तक मुझे लगता है कि उनकी सबसे बेहतरीन पिक्चर है।
Swarg. और it's not it was an emotional film, total emotional film.
total
और कॉमेडी फिल्मों में से?
कॉमेडी फिल्मों से तो बहुत है मेरे हिसाब से। आ, मुझे दीवाना मस्ताना बहुत पसंद है, बहुत, मतलब आ,
हम्म मैंने डेविड के साथ तेरह फिल्में की हैं और आ, हाल ही में फिल्म की मैं तेरा हीरो, गॉड्स ग्रेस, आप इनकी एनर्जी लेवल कभी कम नहीं हुआ है। इनफैक्ट ये सेट पर आते हैं एनर्जी लेकर। इनकी फिल्मों में एनर्जी इतनी ज्यादा होती है कि ऑडियंस को भी सांस लेने का मौका नहीं मिलता। और इसमें एडिटिंग का कमाल नहीं है, इसमें आपकी खुद की पर्सनैलिटी है।
या खुद की या
मैं बहुत हिल गया था वो सेट पे, आप तो जानते हो, मैं I would confide in you.
हाँ हाँ
मैं काफ़ी बार डिनर के लिए गया हूँ अनुपम अंकल के साथ, और एक बार तो मैं, अनुपम अंकल, मनोज पावा, सौरभ शुक्ला भी वेंट फॉर डिनर।
हाँ हाँ,
तो मैं बहुत कन्फाइड करता था इनके साथ, बोलता था इनको मेरे प्रॉब्लम, अंदर के प्रॉब्लम जो सेट पे मैं, क्योंकि मैं सीधा हाँ हाँ क्योंकि मैं सीधा करण जौहर के सेट से आया था david dhawan के सेट पे, तो वो इतना बड़ा जंप है, it's like almost jumping from one planet to another, the way they deal.
जो ये पिताजी को नहीं बोल सकते थे वो मुझे बोलते थे। हाँ हाँ
I was not used to this kind of energy.
हाँ।
But जिस दिन जेन्युइनली, जिस दिन I saw Anupam uncle on set और मैंने इन दोनों का तालमेल देखा, जिस तरीके से वो बात कर रहे थे, how he would understand what he wanted before he said it, तो मैंने भी सोच लिया कि हाँ ये मतलब
बट आपको मैं एक बात बताऊं, and I am saying this as a professional, David ने आपको आगे पचास साल के लिए तैयार कर दिया है बाय गिविंग you मैं तेरा हीरो।
नो that
और कोई दूसरा डायरेक्टर आपको उतनी ट्रेनिंग नहीं दे सकता था, because the most amazing thing is to do things that you don't believe in.
नहीं दे सकता।
जिन चीजों पे आप यकीन नहीं करते उसको बिलीवेबिलिटी से करना, वो भी एक्टिंग का कमाल है।
कन्विक्शन,
व्हाट्स लाली का बहुत इन्फ्लुएंस है आपके घर पर, आपकी माँ मम्मी का।
बहुत।
और देखिए वो हाथ जोड़ते हैं, वो मुझे ब्रेक में बता रहे थे कि मैं आज जो भी हूँ उसमें लाली का बहुत बड़ा योगदान है।
हाथ जोड़। या
पहले तो मैं डेविड आपसे सुनना चाहूंगा कि लाली का योगदान किस अंदाज से है?
देखो, एक तो शादी करके she came, बहुत बड़ी फैमिली से आई थी, बहुत भाई बहन थे, तो मेरे साथ एक रिलेशन खुलने में नहीं, फैमिली, हाँ families Knew each other.
हम्म हम्म आपका लव मैरिज थी? अच्छा, अरेंज मैरिज थी, Very good. हाँ
और जब आई मैं एडिटर था, तो जो भी कमाता था she used to do the best in that first of all, you know, मतलब कोई भी गेस्ट आता था, एक्टर्स आते थे, but very well handled, you know.
हाँ, अच्छा, हम्म
मेरे प्रोफेशन को बढ़ाने के लिए एडिटिंग करता रहा, and she has forced me to become a director. He said you have it, तू बन सकता है।
हम्म
तो मैंने कहा एडिटिंग बंद हो जाएगी फिर क्या होगा? कहता कोई बात नहीं, मैं काम करूँगी ना, तू तो डायरेक्टर बनना।
हम्म हम्म
तो she she started working also, so to me to become a director.
hmm हम्म
तो उसने मुझे फोर्स कर करके the way she is pushed it, और बच्चों को भी, इन लोगों को क्या मार मार के इसको पढ़ाया है, I can't, but she
हम्म हम्म
पढ़ा है मगर। हाँ,
पढ़ा है, पढ़ा है, बहुत पढ़ा है।
पिताजी के साथ शो पे आने का यही नुकसान भी और फायदा भी है कि वो क्या बोल जाए इस पर कुछ नहीं कर सकते हैं।
हाँ, thank you.
But I remember one incident in Bangkok, शायद बहुत सारे दर्शकों को uh, मालूम नहीं है, आपने अपने पिताजी को नई जिंदगी दी थी।
या
मैं तेरा हीरो की शूटिंग के दौरान डेविड बीमार हुए थे और एक लम्हा जो बाप और बेटे के बीच में हुआ था, tell me about that.
I will tell you that, then later he carry on. तबीयत मेरी ख़राब हो गई, ऑलरेडी एक्सीडेंट हो गया था, मैं गिरा, मैं वापस आया, मैंने मेडिसिन खाई और खाना नहीं खाया, तो उससे मुझे चक्कर आने लगे जैसे मैं बेहोश हो रहा हूँ। और मैं ये सामने बैठा होता यूनिट, मैं इसको बोला Varun, I said I am going, या I said Varun I am going.
You are going,
उसके बाद मुझे मालूम
and I remember that कि आपके जब घुटने में चोट लगी थी, मतलब आप बाथरूम में गिरे थे, एंड ये बात का किस्सा हुआ था।
हम्म
ये बात का है
हाँ,
इन ये बात का जो किस्सा हुआ था, मतलब हम लोग जहाँ शूटिंग कर रहे थे, पूरी यूनिट वहाँ पे थे कुछ।
and for a father to tell his son I am going is a,
hmm मतलब literally it was a matter of seconds. उन्होंने कहा कि I am going, I am going, I am going, and I was so, मतलब you don't think at that time क्या होने वाला है। I was like no पापा, ऐसा पापा stop talking rubbish, come on we'll go up. मैंने लिटरली ऐसे बोला था, कुछ ड्रामेटिक कुछ नहीं हुआ था। जैसे हम लोग कभी कभी नहीं, सच्ची में हम लोग ने जो whatever I have seen of death, मतलब मेरे सामने किसी को ऐसा कुछ हुआ नहीं है कभी, तो मैंने जितना भी देखा है वो देखा है टीवी पर देखा है, पिक्चरों में देखा है, मेरी नॉलेज वैसे तो, या what ever read, तो मतलब लोग चिल्लाते विलाते कुछ नहीं हुआ था।
हाँ करेक्ट,
I am not joking, he passed out, there was silence, there were around कुछ पचास लोग थे उधर सेट पे अगल बगल, सब शांत है।
past out
Everyone believed at that moment that he is gone, everyone. And मैं उधर खड़ा हूँ और अंदर से मैं अपने आप को बोल रहा हूँ कि कुछ कर, कुछ कर, कुछ कर। मैं हिल नहीं पा रहा था, मैं कुछ कर नहीं पा रहा था। मेरे अंदर से ये अजीब things started flashing that you know that he's gone and something has happened, and I somehow just opened his mouth and put my fingers to make him vomit. I don't know why I did it. I till today, मतलब मैंने कभी I've gone back and I've tried to think कि मैंने ऐसा क्यों किया, क्यों मुंह खुला, क्यों डाला, किसी ने मेरे को बोला नहीं, कोई डॉक्टर नहीं था, क्या वो क्या था, कुछ कुछ नहीं था।
कोई ट्रेनिंग नहीं थी ऐसी कि फर्स्ट एड। हाँ,
It's just a, I, I don't know, I think it's a uh, father son thing maybe, कि मतलब your when someone gives you birth you have that connection with them.
या
वो connection होता है कि मतलब what his body needed to do at that point, I understood probably. I don't know क्या था. Or it was Almighty, all, the Almighty.
and I vomited.
And he vomited and he came back because he was choking.
Of course I was there. उस इंसिडेंट ने क्या चेंज किया आपकी लाइफ में?
देखिए, मैं थोड़ा सा शील्डेड ह्यूमन बीइंग हूँ, जहाँ मैं अगर मैं कहता हूँ मैं किसी से प्यार करता हूँ तो फिर जेन्युइनली करता हूँ, वरना मैं कहता नहीं हूँ। तो अपनी माँ को मैं हमेशा बोलता हूँ, mom I love you, I love you, I love you.
हम्म हम्म
हम एज एज मेन और what ever, हम लोग में वो ब्लॉक रहता है कि you can't hold your father and say I love you dad.
बॉयज, हाँ,
पर uh, उस दिन के बाद मैं मतलब पूरे दुनिया के सामने बोल सकता हूँ I love you dad, because I I am not afraid of doing that.
you have a good son. कभी कभी क्या होता है जिंदगी में, uh, मैं अपने पापा के बहुत करीब था, मतलब मेरे पापा मेरे बहुत करीब थे।
Super human being.
हाँ हाँ, या डेविड जानते हैं मेरे फादर,
I know him. He is more comic than him.
या मेरे पिताजी बहुत ही आ, बहुत मजाकिया किस्म के इंसान थे और आ, मेरे जो सारे दोस्त थे वो उनको बहुत पसंद करते थे। तो बाप की अहमियत का एहसास अपने आप में एक अमीर होने का एहसास होता है। व्हाट्स your relationship, आपका अपने भाई रोहित से क्या रिश्ता है? रोहित तो राम की तरह है।
Rohit Ram है,
हाँ राम है, हाँ हाँ।
वो राम ही है, वो बहुत बहुत करीबी रिलेशनशिप है। मतलब मैं कहूँगा कि ज़िंदगी में मैं आज कुछ भी हूँ, it's I mean I obviously मैं अपने पेरेंट्स को श्रेय देता हूँ, पर it's because of my brother Rohit.
हम्म और वो आपसे बिल्कुल कंट्रास्ट में है।
बहुत कॉन्ट्रास्ट में, बट उनसे मैंने जितना सीखा है मैंने आज तक प्रॉब्ली ज़िंदगी में किसी से सीखा नहीं है।
it's a fact.
वो इतने मॉरलिस्टिक इंसान है। मतलब एक किस्सा है मैं आज बता सकता हूँ। एक बार कुछ uh, मैं I just started going out, तो मैं बाहर जाने लगा था वो टाइम, और I was sixteen, मैं सोलह साल का था। तो मैं रात को बाहर गया था, एक बजे मेरे दोस्तों ने मुझे वापस भेजा था, मेरा डेडलाइन था वन थर्टी। तो मैंने बोला तीस मिनट है, कुछ करना चाहिए। I not I not touched alcohol alcohol कुछ नहीं। तो मैं वापस आया तो बिल्डिंग में दो लड़कियां थी, मुझसे बड़ी थी, कुछ थर्टी फाइव, देखो मच मच ओल्डर, हाँ दुगनी थी।
हम्म आपसे दुगनी थी। हाँ,
तो uh, उन्होंने बोला कि uh, मतलब बच्चा था मैं तो, तो they said why don't you come up to our place, we having a party and all. तो मैंने बोला कि ठीक है, तो मैं गया ऊपर। अभी रात के चार बज गए, मैं बहल गया।
और आपका पार्टी में दिल लग गया।
मैं बहुत खुश था कि मतलब इतने बड़े उम्र के लोग हैं और मेरे को मतलब लड़कियां मुझे क्यूट बोल रही है, ये हो रहा है। तो मैं मैं भूल गया, मेरा फ़ोन भी ऑफ हो गया था, मैं भूल गया।
अच्छा,
मैंने बोला बिल्डिंग में ही हूँ, शायद सब लोग सो गए हैं, मैं आराम से I sneak in and all. चार बजे टक टक दरवाजा हुआ और वो लड़की आके बोलती है your brother's there.
मैंने ओ गॉड। तो मैं बाहर आया, तो मैं ब्रदर वो लड़की के सामने thank you thank you, दरवाज़ा बंद हुआ, पाट, तो मैं मैं थप्पड़, तो मैंने बोला भैया I am sorry, mummy papa awake. वो चलता गया, या सेकंड फ्लोर पे आए, पाट, मैंने बोला they don't tell them anything please, कुछ मत बताना इन लोगों को, ठीक है। ऐसे हम लोग चढ़ते गए, we lived on the six floor. उन्होंने मुझे छह चाटे मारे, जब तक एट फ्लोर पे एक चाटा मारा। अब मेरे को लगा है कि मेरे भाई ने मेरे को चाटा मारा है तो मेरे पेरेंट्स को कुछ बोलेगा नहीं, ठीक है, मतलब मार भी दिया है तो मतलब बोल देगा कि कुछ हो गया।
हाँ
मैंने बोला कुछ एक्सक्यूज बना ले, आखिर में तो भाई है ना। He was with a girl in the room alone. I can't take this. He's spoiling my name.
बोल दिया ये।
I said, spoiling your name मतलब तेरा क्या नाम है, तू खुद ही मतलब तीन या चार साल बड़ा है मुझसे। तो मैं खाली ऐसे देखता रहा ऊपर से, इन लोगों ने चाटा मारा, मतलब मेरे को इनके पिच इनके पिक्चरों में जैसे होता है ना, मतलब हीरो को चाटे पड़ते हैं कभी कभी, इतने सीन्स थे आपने मारे या कादर खान ने मारा है, ऐसे ऐसे पड़ते रहते थे, वैसा ही मेरे को पड़ता था इस घर में।
वो तो चाटों की बारात थी उस दिन।
फिर मैं बहुत, मेरे को बहुत बुरा लगा। Next day my brother came and told me, he said तूने जो किया है बहुत गलत किया है, इसलिए नहीं क्योंकि you went and enjoyed, इसलिए क्योंकि you didn't explain your family where you went.
hmm हम्म हम्म
तेरे को जो करना है जिंदगी में कर, जितने भी गलत काम करने कर, पर मुझको पहले बोल के कर, then I stand with you.
हम्म हम्म हम्म
मेरे को बोलेगा नहीं मैं तेरे को पुलिस में दे दूंगा तूने गलत काम किया, पर मेरे को पहले बोल के कर।
कमाल है, ऐसा भाई हो तो फिर कोई प्रॉब्लम ही नहीं होती है।
हाँ, मैं अभी जो भी करता हूँ पहले उसको बता देता हूँ।
आपने भी बातों बातों में बोला एग्जाम्पल देते हुए कि हीरो को चांटा, आपको अपने घर में ऐसा लगता था मैं घर का हीरो हूं?
हाँ, मुझे लगता था, पर कभी कभी इतने चाटे पड़ते थे तो मुझे समझ में नहीं आता था। मैं उठता तो ऐसे ही था कि मैं घर का हीरो हूँ, पर उठते ही मतलब मम्मी बोलते थे ये जाके करके लेगा, ये क्या पहना है तूने, पापा बोलता अरे क्या होगा इस लड़के का, ये कुछ कर ही नहीं पाएगा जिंदगी में।
हाँ।
मेरा भाई बोलता है सो डम यार, I can't handle him. तो मतलब रात होते होते मैं ऐसे उदास हो जाता था, पर फिर मैं माइकल जैक्सन के गाने लगाता था और फिर वापस मैं मैं आ जाता उसमें वापस।
अच्छा।
तो I will get back in life.
कभी आ, देखो आपको भाई से चांटे पड़े हैं, आपको मम्मी से बहुत मार पड़ी है, पापा ने कभी मारा?
हाँ,
मैंने नहीं।
उनमें मारने की वो है ही नहीं, वो मार ही नहीं सकते, उन्होंने होल बहुत दिया है।
अच्छा, जैसे
जैसे कि हमारे घर में एक नया नया कंप्यूटर आया था, मैं भी बहुत एक्साइटेड हो गया कि कंप्यूटर आया, फिर मैं भी बैठ गया। तो उसका जो स्पेस बार होता था ना, तो मैंने वो निकाल दिया मिस्टेक से। उसी दिन पे जब नया कंप्यूटर आया मैंने स्पेस बार होता this
is Dennis the menace ना,
हाँ है वही।
and they lost it. मतलब पूरी फैमिली, मम्मी पापा भैया तीनों, मतलब जो जो नौकर भी था वो भी मारने को आ गया था मुझे लगता है उसमें, मतलब पागल हो गए थे।
पड़ोसी।
तो मैं अकेले बेड पे ऐसे खड़ा हूँ, भाई ने मेरे को धक्का वक्का मारा है, मम्मी ने मतलब बोला है कि what are you doing, useless. उस दिन you are so angry, मतलब full eyes are red, and वो उन्होंने ऐसे किया और मैंने उनको देखा। उस दिन मुझे पता चला ये कभी मुझे मारेगी नहीं। मैंने पता चला
<laughs>
<laughs> नेवर, दोनों को, रोहित को भी, उसको कभी नहीं, never ever,
फिर मैंने बोला ठीक है। He's never, he's never raised his hand ever, ever, ever.
How wonderful, how wonderful. आपने, इन्होंने आपको बोला कि don't behave like a star,
हाँ बोला है, पर मैं कभी बिहेव करता ही नहीं हूँ। मैंने कब बिहेव किया है?
नहीं कभी,
नहीं किया, नहीं करते, that's true.
मैं मैं in fact I like to behave, जो जैसे मैं बिहेव करता हूँ, आई I think मैं बहुत कॉमन मैन की तरह बिहेव करता हूँ।
हम्म
मेरे जितने भी दोस्त है, मतलब मैं पला बड़ा हूँ क्या, मैं शिव सागर जाता था खाने के लिए, ऑटो में घूमता था।
हाँ, हम्म
ये लोग मुझे बोलते थे कि गाड़ी ले जा, मुझे प्रॉब्लम होती थी गाड़ी से जाने के लिए, क्योंकि मुझे लगता था कि लोग मुझे दूसरे तरीके से देखेंगे।
Correct. मुझे लगता है कि आजकल के जनरेशन के जो एक्टर्स हैं वो ज़्यादा रियल हैं, because I think social media marketing वाले वगैरह वो क्रिएट करते हैं, बट जब मैं उनसे मिलता हूँ, not only because मैं भी फिल्मों में, मगर मुझे लगता है वो बहुत ज़्यादा रियल है।
रियल है, correct,
आपको
बहुत रियल है, very conscious in their work, passion है, बहुत सी चीज़ें नहीं,
अभी भी uh, लड़कियों के घरों में जाते हो?
हाँ सर, नहीं, अगर उनके पेरेंट्स बुलाते हैं तो मैं चले जाता हूँ।
हाँ डेविड, आपको यकीन होता है कि अगर एक छोटे शहर से आया लड़का एडिटर बनकर हिंदुस्तान का नंबर वन डायरेक्टर बन सकता है तो कुछ भी हो सकता है?
कुछ भी हो सकता है।
कुछ भी हो सकता है,
Anupam Kher आ सकता है। सारांश में पहला रोल जिसके बाल नहीं, कुछ नहीं, जो एंड में लोग रोल करते इसने पहले कर दिया, कुछ भी हो सकता
तो कुछ भी हो सकता है। <laughs> बहुत सारे ऐसे किस्से हुए होंगे आपकी लाइफ में, बहुत सारे ऐसे मोमेंट्स हुए होंगे आपकी लाइफ में और आपकी छोटी लाइफ में भी, कि जब आपको लगा यार ये हो सकता है तो कुछ भी हो सकता है। आपकी लाइफ में कोई ऐसा किस्सा है जिसमें आ, आप कहें कि यार ये हुआ तो कुछ भी हो सकता है? Is there any moment?
ये एक्टर होना कुछ भी हो सकता है।
The fact,
मतलब हमको मालूम ही नहीं है ना। एक तो होता है ना कि आप आपको शौक है एक्टिंग में कुछ, इसको नहीं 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 इसको नॉटिंघम भेजा था पढ़ने को, वहां से पढ़ के आया तो we thought
हाँ, आपको नहीं पता था कि ये क्या पढ़ के क्या पढ़ने गए थे?
business administrator.
Business administration गए थे। मतलब आपको नहीं पता, एक मुहावरा सुना है कि होनहार बिरवान के हो चिकने पात, तो इनको देख के अब कभी नहीं लगा कि, और आपने बिजनेस,
पालने में वो बोलते हैं ना, वही तो जब आया ना,
नहीं, मुझे मुझे करना था।
अच्छा आपको करना था, मतलब आप बेवकूफ बना रहे थे घर वालों को।
I don't know, बचपन से मुझे फाइनेंस अकाउंटिंग में uh, हमेशा से दिलचस्पी थी। uh, मुझे एक्चुअली बाद में पता चला कि मुझे I like the way they looked. My favourite film is American Psycho, जहाँ Christian Bale is playing eye banker, is playing an investment banker.
Right right, हाँ
तो जिस तरीके से लोग तैयार होते हैं, वो पूरा सूट पहन के, टाई पहन के, very professional, they have their card, card दिखाते हैं, हेलो यहाँ, हेयर स्लिक, भाई ऐसे, मुझे वो बहुत पसंद था।
हाँ, Wall Street type of people, हाँ, सो you were, हाँ
और मैं क्या थ्री फोर्थ्स पहन के और गंजी पहन के घूमता रहता था, मुझे कभी चांस नहीं मिलता था ऐसे तैयार होने के लिए।
हाँ,
तो मैंने बोला But then वो किया मैंने थोड़े वक्त के लिए।
ऐसा लगा।
Obviously I I can make a damn good balance sheet if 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 given the chance, but but yeah then मुझे हमेशा से पता था कि मैं आऊँगा यू टर्न लेके वापस इधर, पर इन लोगों
अच्छा, so you had no idea.
No idea, Lali me I don't know, बिल्कुल नेवर डिस्कस्ड। ये आया तो हमने सोचा कि बैंकिंग इन्वेस्टमेंट कहीं पे इसको नौकरी कराते हैं, कुछ करते हैं नॉट.
अच्छा,
और अचानक एक दिन तो पता चला कि Karan came in to the house and he says is going to act in my film. Photographs shoot हुए इनके, देखे हमने ये वो। तो I just looked at him, Rohit और मी, मतलब we just,
तो अगर आपके हिसाब से varun dhawan एक्टर बन सकता है तो कुछ भी हो सकता है।
और नहीं, और बाहर से काम लेके आना, जिसकी
hundred percent. See
बाहर से काम ले, ये नहीं कि पिताजी ने launch किया है और
family, see father is a direct, चालीस फिल्में जो बना चुका है घर में, वो नहीं मालूम ही नहीं है उसको।
हाँ
see Anupam uncle, eventually end of the day अगर किसी भी इंसान को कुछ करना है जिंदगी में ना, उसको खुद करना है।
हाँ।
कोई किसी के लिए कुछ नहीं करता।
फैक्ट बात है।
बहुत लोग होते हैं जो मदद करते हैं, जो ये होता है वो होता है, but you have to have to have to do it yourself. You can not depend on other people. And मैं at least not not that I don't, I have a lot of support at home. Karan Johar is a mentor of mine, he is always been there for me. But at the end of the day, if you don't get off your rear end and you go out there और खुद कुछ करो, don't take matters in your own control, things will not happen for you.
आपकी लाइफ में कोई ऐसा अपार्ट फ्रॉम कि करण जौहर ने एक दिन आपको कहा कि कुछ भी ये हो सकता है, तो फिर आपको लगा कि कुछ भी हो सकता है, कोई ऐसा वाकया जिसमें आप आपको लगा कि अरे यार ये हो गया मेरे साथ?
हाँ, एक एक्चुअली uh, पहली मैंने जो पहला ऐड किया था एक before anything before anything एक सॉफ्ट ड्रिंक कंपनी के लिए किया था।
हम्म this was before.
मैं छोटा था तो मैं अपने दोस्त के साथ गया था, उसकी बहन एक ऐड कंपनी में काम कर रही थी, तो ऑडिशन ले रही थी।
Hmm hmm
प्रहलाद कक्कर ने ऐड डायरेक्ट किया था, तो वो ऑडिशंस ले रहे थे, तो मैं और मेरे दोस्त उधर खड़े थे और लोग डायलॉग बोल रहे थे, तो और हम दोनों उधर साइड पे बैठ के स्माइल कर रहे थे, देख रहे थे क्या हो रहा है।
hmm hmm
तो उसकी बहन ने मुझे बोला कि तू आके बोल दे ना ऑडिशन, इतना हंस रहा है तो। तो I said नहीं, मैं तो ऐसे ही देखने आया हूँ, मुझे नहीं करना है। से क्यों डर रहा है, फ्रेंड्स।
hmm
तो मैंने आके किया उधर, मैंने मिमिक्री की दो तीन लोगों की, मैंने ये किया।
hmm
मैं I was मैं मुझे ऐड करनी भी नहीं थी। मैं
किसकी मिमिक्री कर पाते हो?
जो भी मुझे जानते हैं वो जानते मैं एक ही इंसान की करता हूँ बहुत, और बहुत <laughs> कर लिया मैंने ऑलरेडी, the rock की।
हाँ।
तो मैं उनको बहुत मतलब मानता हूँ, मेरे ज़िंदगी में बहुत इम्पोर्टेंट इंसान है वो।
हम्म
तो मैंने उसकी कर ली उधर, और और पता चला नेक्स्ट, और मिथुन चक्रवर्ती की थोड़ी बहुत की थी मैंने।
हम्म हम्म
तो नेक्स्ट डे मुझे पता चला कि आ, मुझे ऐड मिल गई।
दादा
सो वो लम्हा आपको लगा कि मेरी लाइफ में कुछ भी हो सकता है,
हाँ, जब वो, क्योंकि वो अचानक से हो गया, that was I think God's way of, मैं किधर और जा रहा था, भगवान ने शायद थोड़ा बोला कि भाई तू ये इधर आ जा।
इस तरफ जा।
एंड
और आप ये ये मोमेंट ओपन रखते हो कि लाइफ में कुछ भी हो सकता है।
मुझे लगता है डेस्टिनी बहुत बड़ी चीज़ है, भगवान देख रहा है सब कुछ और कभी भी कुछ भी चेंज कर सकता है आपकी ज़िंदगी में।
हम्म फैंटास्टिक।
और ऐसा ही एक मोमेंट हम आपकी जिंदगी में लाना चाहते हैं, मतलब हमारी ऑडियंस की जिंदगी में। मैं आप में से किसी एक व्यक्ति का नाम लूंगा जिसे इस मंच पर हम आकर मिलेंगे और उन्हें मौका मिलेगा मुझसे, डेविड से या वरुण से कोई सवाल पूछने का। वरुण, आप एक नाम निकालिए और उस शख्सियत को हम स्टेज पर बुलाएंगे।
हेमा।
हेमा जी नमस्ते। नमस्ते नमस्ते। डेविड साहब, वरुण, आइए बैठिए।
नमस्ते।
हेमा जी, आप क्या करती हैं?
हाउसवाइफ।
आपको लगा था कि ऐसा आपके साथ होने वाला, आपकी पर्ची में आपका नाम कुछ नहीं है?
नहीं, कुछ भी नहीं।
आपकी लाइफ में कुछ ऐसा हुआ कि जब आपने लगा कि आपको कुछ भी हो सकता है आपकी लाइफ में?
नहीं।
जब आपकी शादी हुई तो आपको लगा कि कुछ भी हो सकता है? <laughs>
<laughs>
आप डेविड साहब से या वरुण से कोई सवाल पूछना चाहती हैं?
डेविड सर, आपका डायरेक्टर जो करने का काम था बहुत ही अच्छा है, और आपका पार्टनर पिक्चर तो मेरे को बहुत ही अच्छा लगता है। <laughs> और वरुण जी, आपके दोनों ही पिक्चर बहुत अच्छे हैं।
हाँ जी, thank you thank you.
कुछ पूछना चाहती हैं आप इनसे अपने इनके बारे में?
अभी इन बड़े लोग से क्या
नहीं नहीं, क्या
अरे कोई बड़े
पूछेंगे हम।
बड़े आप,
लोग नहीं है।
<laughs> लेकिन तो भी हीरो है तो अभी
नहीं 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 नहीं, काय का हीरो, कोई कोई हीरो नहीं है इनके सामने तो हीरो हुई नहीं, मैं तो बोलना भी मत,
घर का हीरो कहाँ का हीरो? हाँ, बोलना भी मत हमारे सामने।
हाँ,
मुझे थप्पड़ पड़ेगी। कोई हीरो हीरो नहीं।
क्या आप लोग पसंद करते हो तो हीरो बनते हैं ये।
हाँ, वरना कोई हीरो है नहीं।
वो तो है।
हीरो एक्चुअली ये होते हैं जो कैमरा के पीछे होता है, वो हीरो होता है जो हीरो बनाते हैं।
आप कुछ डेविड को बोलना चाहती हैं कि आप वरुण का ऐसे ध्यान रखना, या पिताजी के बारे में कुछ बोलना चाहती हैं, रिश्तों के बारे में कुछ बोलना चाहती हैं?
अब बोल दो मेरा ख्याल रखने के लिए पॉकेट मनी बढ़ा बोलो।
अच्छा अच्छा, इनका पॉकेट मनी बढ़ा देना आप। <laughs>
इसको इसको कितने भी पैसे दो ये जाएगा शिव सागर में।
अच्छा।
How sweet. तो आपके लिए डेविड साहब की तरफ से इनकी पसंदीदा और वरुण की पसंदीदा चीज हमने गिफ्ट के रूप में आपके लिए रखी है। आइए आपको गिफ्ट गिफ्ट देते हैं, आइए।
हाँ, सब सबके डेविड भी आना चाहिए, ऐसे कर लेना। Thank you David जी, बैठिए, तशरीफ रखिए।
अरे वाह,
बहुत बहुत धन्यवाद डेविड, वरुण। आपके घर पे बहुत सारी ट्रॉफीज लगी हैं, बहुत सारे अवार्ड्स हैं, पर मैं अपने जज्बात हमने स्क्रॉल में लिखे हैं, वो मैं पढ़ के आपको सुनाना चाहता हूं और आपको देना चाहता हूं, और मुझे उम्मीद है कि आप इस स्क्रॉल को अपने घर पर लगाएंगे। भारतीय सिनेमा जगत की प्रसन्नता और आनंद के प्रतीक david dhawan, आपको हमारा नमस्कार।
नमस्कार।
आप जीवन के दुख और दर्द का एक मलहम है। आपका निश्चयात्मक भाव एक साहस है खुशहाल जीवन व्यतीत करने का। अपने कार्य के प्रति आपकी सच्चाई और निष्ठा प्रमाण है आपकी सादगी का। आपकी चंचलता और अच्छाई इसी तरह आपकी फिल्मों में झलकती रहे और आप हमें यूं ही लुभाते रहे, यही हमारा आपसे निवेदन है। आपका Anupam Kher.
क्या
कम
और क्या, कुछ भी हो सकता।
इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं और उम्मीद करते हैं कि हमारा आज का एपिसोड आपको काफी मनोरंजक लगा हो। अगले हफ्ते फिर मिलेंगे मेरे एक नए दोस्त के साथ कुछ अलग अंदाज की बातें लेकर। तब तक के लिए याद रखिए कि अगर मुंबई में एक्टर बनने का सपना लेकर आया david dhawan सिनेमा जगत का एक बहुत बड़ा डायरेक्टर बन सकता है, तो लाइफ में कुछ भी हो सकता है।